Hello everyone, welcome to part number fourth, that is periodic trends in properties. Means आज हम कुछ properties को पढ़ेंगे और हमें चेक करना है कि उसका क्या periodic trend रहता है down the group and along the period in our modern periodic table. जैसे कि ये आपके ग्रुप्स हैं और ये आपके पीरियड्स हैं। अब मैं वन बाय वन प्रॉपर्टीज को डिस्कस करूंगी और मुझे देखना है कि वो down the group along the period change कैसे हो रहे हैं, how they very. Okay, so आज हम डिस्कस करेंगे कुछ प्रॉपर्टीज को। For example ionization enthalpy. First property क्या रहेगी आज मेरी? सबसे पहले हम Atomic radii को डिस्कस करते हैं। क्या है first? Atomic radii. After that we will study ionization enthalpy. The third one is electron gain enthalpy. Fourth one is electronegativity. And then fifth and sixth are metallic and non-metallic character. क्या रहेगा नेक्स्ट? Metallic और non metallic character. मुझे क्या करना है, इन प्रॉपर्टीज को वन बाय वन स्टडी करना है, कोई ज्यादा लेंथ ही नहीं है, बस साथ साथ इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। जैसे मैंने बात की फर्स्ट है आपका Atomic radii. तो नाम से मुझे पता चल रहा है एक एटम की radii. Radius is a singular word, radii is a plural word. तो Atomic radii मतलब जैसे ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के बाद क्या है, ये शेल्फ है। कहता है कि न्यूक्लियस के सेंटर से लेकर आउटर मोस्ट शेल तक का डिस्टेंस क्या रहता है आपके लिए, Atomic radii. एक बार इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन लिख लेते हैं ताकि अगर cbse exams में आप लोगों से पूछी जाए तो आप उसे अटेम्प्ट कर पाए। तो कैसे डिफाइन करेंगे? It is defined as the distance from center of the nucleus to the outermost shell containing electron. यानी आपने न्यूक्लियस के सेंटर पे लेना है डिस्टेंस, और डिस्टेंस लेंगे कहाँ तक का, उस आउटरमोस्ट शेल तक का डिस्टेंस लेना है जिसमें electrons कंटेन है। लेकिन अब बात तो ये डेफिनेशन हो गई आपकी, periodic trends क्या रहेंगी। तो ट्रेंड्स को डिस्कस करने के लिए अब मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ से इन तीन एलिमेंट को उठा रही हूँ, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये है आपके डाउन द ग्रुप। अब डाउन द ग्रुप मैं हमेशा इनको कंसीडर करूंगी और इन्हीं के बेसिस पर अभी मैं आपके सामने आंसर लेके आऊंगी।
देखिए भाई, मैंने चूज किए तीन element, lithium, sodium and potassium. अब आपको पता है configuration is two comma one, two comma eight comma one, two comma eight comma eight comma one. तो मुझे क्या ऑब्जर्व हो रहा है कि जैसे जैसे मैं डाउन द ग्रुप जा रही हूँ, डाउन द ग्रुप जाते हुए number of shelf containing electron will increase. जब नंबर ऑफ शेल्फ आपकी बढ़ रही है, नंबर ऑफ शेल्फ बढ़ने की वजह से आपका क्या होगा, Atomic radii ऑब्वियसली आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। सो क्वेश्चन देखिए अब cbse एग्जाम में किस तरीके का पूछा जाता है। What do you mean by atomic radii, what do you mean by atomic radii. ये तो ठीक है, आप लोग डेफिनेशन कर चुके हैं, ये लिख देंगे आप। How it vary down the group and along the period. तो मैं आपको एक पैटर्न बता देती हूँ कि आपको लिखना किस तरीके से है, हर प्रॉपर्टी के लिए तरीका सेम रहेगा। ओके, डेफिनेशन तो आई थिंक दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन वेरिएशन को थोड़ा सा मैं डिस्क्राइब कर देती हूँ कैसे करना है हमें। तो मैं यहाँ पे हेडिंग डालूंगी डाउन द ग्रुप। तो मैंने ये जो एग्जाम्पल्स लिए हैं, मुझे एग्जाम्पल शो करने की जरूरत नहीं है हर जगह। मैं सिंपली कहूंगी कि down the group atomic radii will increase. अब यहाँ तो मुझे आंसर देना इंक्रीज और डिक्रीज में, उसके बाद हेडिंग बनानी है यहाँ पे रीजन की कि क्या रीजन है। बिकॉज स्टूडेंट्स केमिस्ट्री में हमें बहुत ज़्यादा राइट नहीं करना होता, थ्योरी कम से कम लिखनी है, लेकिन जो लिखना है लॉजिकली लिखना है। तो रीजन की बात करते हैं, मैं यहाँ क्या लिखूंगी, number of shelf containing electron will increase. कि नंबर ऑफ शेल्फ आपकी बढ़ रही हैं जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन है वो आपकी क्या होती जा रही हैं, इंक्रीज होती जा रही हैं, तो आपकी Atomic radii भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। देखिए ये मैंने सिंबल्स इंक्रीज के लिए बनाए हैं। अब क्वेश्चन आपके पास इस तरीके का आएगा तो आपको देखो लिखना बहुत कम है, लेकिन जो लिखना है बिल्कुल लॉजिकली लिखना है। सो डाउन द ग्रुप तो डिस्कस हो चुका है, now come to the along the period. अब अलोंग द पीरियड के लिए भी मैं कोई तीन एलिमेंट्स को डिस्कस कर लेती हूँ, जैसे कि यहाँ मैं उठा लूंगी इन्हें, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, किन्हीं भी तीन एलिमेंट्स को ऑब्जर्व कर लीजिए, वहां पे आपको आंसर मिल जाएगा। तो अब नेक्स्ट बनाते हैं हेडिंग अलोंग द पीरियड की।
Along the period क्या ट्रेंड रहने वाला है? मुझे नहीं पता इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है, थोड़ा सा एलिमेंट्स आइडिया लेते हैं। मैंने लिए nitrogen, oxygen, fluorine, means according to atomic number ही ये अरेंज्ड है मॉडर्न periodic table में। So it is two comma five, it is two comma six, it is two comma seven. So आपको यहाँ पे ऑब्जर्व हो रहा है कि मैम यहाँ तो नंबर ऑफ शेल्फ तो आपकी कांस्टेंट है, नंबर ऑफ शेल्फ कांस्टेंट है तो आपका एटॉमिक रेडियाई भी कांस्टेंट आना चाहिए, बट ऐसा नहीं होगा। ऐसा क्यों नहीं होगा? Because number of shelf okay है, आपको क्लियरली दिख रहा है, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, न्यूक्लियर चार्ज तो इंक्रीज हो रहा है, it is plus seven, it is plus eight, it is plus nine. तो न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा, अट्रैक्शन इंक्रीज हो जाएगी between the nucleus and the electron. Attraction increase होने की वजह से आपका साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो आइए इस बात को लिख लेते हैं, along the period atomic radii क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, atomic radii decrease. Reason लिखते हैं, as number of shelf containing electron does not change. Number of shelf तो आपकी चेंज नहीं हो रही, बट न्यूक्लियर चार्ज आपका इंक्रीज हो रहा है, तो न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होने की वजह से आपकी अट्रैक्शन क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, और अट्रैक्शन इंक्रीज होने की वजह से साइज आपका क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स, अब आपको एक ट्रिक क्या याद रखनी है, देखिए एटॉमिक रेडियाई की मैंने बात की, अगर वो डाउन द ग्रुप बढ़ रही है तो ऑब्वियसली अलोंग द पीरियड वो चीज घटेगी। अब हमें लिखने का पैटर्न पता चल चुका है, तो मैं हर क्वेश्चन को इस तरीके से नहीं लिखूंगी। cbse एग्जाम की बात की जाए तो cbse में तो आपके पास ऐसा ही क्वेश्चन देखने को मिलता है कि वेरिएशन बता दीजिए, थ्री थ्री मार्क्स में इस तरह का क्वेश्चन आता है, कभी एटॉमिक रेडियाई दे देगा, कभी Ionization एंथैल्पी या कभी कोई भी प्रॉपर्टी दे दिया जाएगा। तो आपकी एक प्रॉपर्टी डिस्कस हो चुकी है। Now come to the next property, that is ionization enthalpy, that is most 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 important. क्या है नेक्स्ट प्रॉपर्टी आपकी, Ionization एंथैल्पी। Ionization नाम से पता चल रहा है मुझे क्या करना है, आयन बनाना है। आयन यानी कि चार्ज पार्टिकल। सो आपको क्या करना है, basically you have an atom and atom is a neutral compound, you know very well. Atom को किसमें कन्वर्ट करना है मुझे, इलेक्ट्रॉन बाहर निकालेंगे, so I have to convert atom into cation. Atom into cation means आप मेन डेफिनेशन पर आइए, देखिए the minimum energy Energy लिख लीजिए, एंथैल्पी लिख लीजिए, एक ही बात है। वो आप थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ते हो, that is a minor difference, वो अभी डिस्कस करने की नीड नहीं है। The minimum energy required to remove most loosely bound electron from an isolated gaseous atom. देखिए ये तो आपकी मेन डेफिनेशन जो आपको पता होनी चाहिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी डेफिनेशन देके इसको डैश दे दिया जाता है। देखिए है क्या, मिनिमम एनर्जी, कम से कम एनर्जी किसके लिए रिक्वायर्ड है? To remove most loosely bound electron, कि जो इलेक्ट्रॉन आपके मोस्ट लूजली बाउंड हैं उनको बाहर निकालने के लिए, मैं इसके इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना है तो एटम को किसमें कन्वर्ट करेंगे, कटायन में कन्वर्ट करेंगे। तो एटम को कटायन में कन्वर्ट करने के लिए कितनी मिनिमम एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, और आपके पास एटम कैसा होना चाहिए, आइसोलेटेड गैसियस एटम होना चाहिए। आइसोलेटेड यानी इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसके आसपास और कोई भी ना हो। जैसे हम isolate word mostly corona virus के टाइम पे यूज करते थे। गैसियस एटम क्यों लिया, ताकि अट्रैक्शन क्या होनी चाहिए, मिनिमम होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल बात करते हैं सोडियम की। Sodium is two comma eight comma one and one is most loosely bound electron. अब इस वन को बाहर निकालने के लिए जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट है that is known as ionization enthalpy. अब बात करते हैं इसके ट्रेंड्स की कि क्या ट्रेंड रहने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डाउन द ग्रुप। अब देखिए मैं कंप्लीट लिखने की बजाय बहुत ही इजीली आपको यहाँ पे बताऊंगी। डाउन द ग्रुप की बात की जाए तो आपको सेम एलिमेंट कंसीडर करने थे, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। बार बार उन्हीं तीन एलिमेंट्स को ऑब्जर्व करते जाओ, सारी प्रॉपर्टीज आपकी स्टडी हो जाएंगी। तो आप देख पा रहे थे कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम में एटॉमिक रेडियाई बढ़ रही है, मतलब स्टैंडर्डाइज क्या लेंगे अब आप, एटॉमिक रेडियाई को लेंगे। एटॉमिक रेडियाई बढ़ रही है, बढ़ने की वजह से अट्रैक्शन क्या हो गई, घट गई। अट्रैक्शन घट गई यानी Ionization एंथैल्पी भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। क्यों घटेगी? Because यहाँ पे मेरे अट्रैक्शन ही नहीं है, बहुत इजीली इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा तो कम से कम एनर्जी देनी पड़ेगी। तो इसको आप, जैसे मैंने अब तरीका बताया था लिखने का, आपको इसी पैटर्न में लिखना है। अगर cbse एग्जाम में आ जाता है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में तो आपको क्वेश्चंस बहुत सारे अभी हम डिस्कस करेंगे। फिर बात की जाती है अलोंग द पीरियड की।
Along the period में हमने क्या देखा, यानी नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन को ऑब्जर्व किया था। हमने कहा कि हमारी जो Atomic radii है, Atomic radii घट रही है, घटने की वजह से अट्रैक्शन बढ़ रही है, अट्रैक्शन बढ़ गई तो मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तो Ionization enthalpy क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी आपके यहाँ पर। Now come to the next property, the next is electron gain enthalpy. The next one is electron gain enthalpy. अभी देखिए Ionization में मैंने क्या किया, एटम को कटायन में चेंज किया था, यहाँ क्या करेंगे, एटम को अनायन में चेंज करेंगे। मीन्स कि electron को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। तो यही तो बोला electron गेन, यानी electron जब गेन किया जाए तब क्या होगा एंथैल्पी के साथ। तो इसकी डेफिनेशन पर आ जाते हैं, energy required और release when an extra electron is added to an isolated gaseous atom. कहता है कि आपकी एनर्जी रिलीज होगी या रिक्वायर्ड होगी जब एक एक्स्ट्रा electron को मैंने ऐड करना है किसके अंदर, आइसोलेटेड gaseous atom के अंदर। तो ये डेफिनेशन हो जाती है। अब आपने अगेन क्या करना है कि इसका क्या ट्रेंड रहेगा, तो इसके लिए हम ऑब्जर्व करेंगे यहाँ ग्रुप नंबर 17 को, that is fluorine, chlorine, bromine, iodine. मुझे बहुत अच्छे से पता है it is most electronegative. Electronegativity value क्या हो जाएगी, घट जाएगी नीचे जाते हुए, ऑब्वियस है। और मैंने आपको बताया था अगर डाउन द ग्रुप वो डिक्रीज हो रही है तो पीरियड में वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो बहुत इजी है ट्रेंड्स को लर्न करना। तो इस वीडियो में आपने करना क्या है, जितनी मैंने फिक्स प्रॉपर्टीज की बात की है आपको उनकी डेफिनेशंस पता होने चाहिए, उनके ट्रेंड्स पता होने चाहिए, यही मेन मोटिव है इस वीडियो का। क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके बाद come to the fourth property, that is electronegativity. कि मैंने अभी कहा fluorine is the most electronegative element, तो भाई ये Electronegativity है क्या, उसकी बात की जाती है। Electronegativity is tendency to attract shared pair of electron, tendency to attract shared pair of electron, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन शेयर्ड में है, शेयर्ड में यानी मुझे पता चल रहा है कोवलेंट बॉन्डिंग की बात हो रही है, तो कोवलेंट बॉन्डिंग में जो है उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की प्रॉपर्टी, लाइक HCl है, it is a covalent compound, it has covalent bond. तो ये भी इसमें जो बॉन्ड है, बॉन्ड में I have two electrons, तो टू इलेक्ट्रॉन्स में फिर क्लोरीन की क्या प्रॉपर्टी है कि भाई मैं इलेक्ट्रॉन लूंगा, मैं अपनी तरफ खींचूंगा, तो chlorine is a more electronegative. इसी तरह कहा गया था Electronegativity क्या है, फ्लोरीन की सबसे ज्यादा है। तो Electronegativity की बात की जाए, Electronegativity जो है आपकी ग्रुप में क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, बिकॉज अभी तो कहा कि फ्लोरीन की सबसे ज्यादा है, और पीरियड में क्या हो जाएगी, इसका अपोजिट ट्रेंड रहेगा, इंक्रीज हो जाएगी। Now come to the next property, metallic and non metallic. मैं यहाँ पे लिख रही हूँ इट इज Metallic character और यहाँ पर लिख रही हूँ it is non metallic character. तो Metallic character का मतलब क्या है, टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन। ये क्या रहेगा, टेंडेंसी टू गेन इलेक्ट्रॉन। तो मुझे क्लियर सी लैंग्वेज में पता चल रहा है कि जब मैं डाउन द ग्रुप जा रही हूँ, डाउन द ग्रुप आपकी क्या हो रही है, इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं यानी कि अट्रैक्शन क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। अट्रैक्शन डिक्रीज हो रही है तो Metallic character क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। मीन्स आपने एज ए स्टैंडर्डाइज हर जगह क्या लेना है, Atomic radii को ही लेकर चलना है। अब ये चीज ग्रुप में है तो पीरियड में क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। यहाँ मेटेलिक बढ़ रहा है तो यहाँ पे मेटेलिक क्या हो जाएगा, घट जाएगा। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन गेन की बात की जाए तो इलेक्ट्रॉन को गेन कब होगा, जब अट्रैक्शन होगी तब भी इलेक्ट्रॉन आएंगे ना और ज्यादा न्यूक्लियस के पास, तो ये अपोजिट हो जाएगा। यहाँ पे आपका Metallic character बढ़ता था तो आपका नॉन Metallic character क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और पीरियड में आपका क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। सो आई होप आपको सारी प्रॉपर्टीज यहाँ पे उनकी डेफिनेशंस क्लियर हो गई होंगी और उनके ट्रेंड्स और cbse में आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा कि किस टाइप का क्वेश्चन पुट किया जाता है। कि फिर नेक्स्ट लेवल के क्वेश्चन हम करेंगे, एक वीडियो बनाएंगे जिसमें प्रॉपर क्वेश्चन भी होंगे आपके, ताकि आपको और हेल्प मिल सके। तो वीडियो को लाइक, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.